मध्या प्रदेश में कमलनाथ सरकार ने आरक्षन का बड़ा दाव खेला है OBC आरक्षन पर अध्यादेश को हरी जंडे दिखाने के बाद अब सरकार ने इसे कानून का रूप देने की तयारी कर ली है जिसे कैबिनेट से मनसूरी मिल गई है आरक्षन के साथ ही कॉंग्रस सरकार की कैबिनेट बैठक में कई ऐसे फैसले भी लिए गए जो युवाओं के लिए बड़ी राहत है जिससे सरकार पर आई आफ़त कम हो सकती है राजनीती में आरक्षन ऐसा हतियार है जिसका इस्तिमाल कर सियासर्दा जनता का मनमोहने के साथ विरूधियों पर निशाना लगाते हैं पिछले कई दशकों से आरक्षन के बहाने राजनीती गुरूटियां सेखने की प्रथा चल रही है जिसे आगे बढ़ाने में ना बीजेपी बीचे हैं और ना ही कॉंग्रेस जहां उत्तर प्रदेश में बीजेपी ने ओबीसी जातियों को ऐसी सूची में डालने का दाव खेला तो महीं अब मद्य प्रदेश की कमाला सरकार ने दो कदम आगे बढ़ाते हुए ओबीसी आरक्षन का दायरा बढ़ा दिया है कॉंग्रेस सरकार ने राज्य में 27 प्रतिशत ओबीसी आरक्षन के विध्यक को मंसूरी देती है राज्य में पहले ओबीसी जाति को 17 फीसेदी आरक्षन मिलता था जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा ने कहा कि सरकार ने विधानसवा सत्र में ओबीसी के लिए सरकारी नौक्रियों में 27 प्रतिशत आरक्षन देने के लिए संशोधित विध्यक लाने के मसूदे को हरी छंडी देती है अध्यरेश के जरिये इस प्रावधान को राजे में पहले ही लागो किया जा चुका है अब से कानून का रूप देने के लिए सरकार पूरी कोशिश कर रही है लेकिन रिपक्ष बार बार इसमें अडंगा डाल रहा है हाई कोट में या चिकाएं दी जा रही है जबकि हाई कोट ने इस प्रावधान को लेकर कोई निर्देश नहीं दिया आरक्षन कदाओं खेलने के साथ ही सरकारी नौकरियों में सीधे भरती वाले पदों के लिए आयो सीमा 35 से बढ़ा कर 40 वर्ष कर दी गई है सूबे की कमला सरकार कैबिनेट बैठक में ना सिर्फ युवाओं पर महरमान हुई बलकि छात्रों के लिए भी बड़ा एलान किया कैबिनेट ने तै किया कि छात्रों को इस पार स्कूल यूनिफॉर्म की जगा नगत राशी दी जाएगी ये राशी स्कूल प्रबंदन समीती के माध्यम से सीधे छात्रों पालकों के खातों में जमा कराई जाएगी दो यूनिफॉर्म के लिए 400 की जगा 600 रुपे दिये जाएगे यानि जनता की परिशानी पर सरकार की जबरदस्त महरबानी है डिवलाइफ के रिपोर्ट